सेगाव विकास खंड के उन थाना छेतर के केली गाओं में एक महिला का उसके पती को कंदे पर बिठा कर गाओं में घुमा कर उसके साथ मारपीट कर मानोता वो शर्मशार करने वाला संसरी खेज मामला सामने आया है पती का घर छोड़ कर अपने काका के घर रही 45 वर्षिय महिला के साथ पहले महिला के भाईयों ने सारोजनिक पिटाई की और फिर पती को कंदे पर बैठा कर पूरे गाओं में घुमबाया अमानुयता की हद को पार कर रहे इस घटना करम का वीडियो वाइरल हो रहा है उन पुलिस ने पती मगन मनस्य सही साथ लोगों को गिरफतार कर लिया है महिला अपने पती का घर छोड़ कर पाच माह से काका के घर ही रह रही थी काका के घर रहने पर पती और महिला के भाईयों ने ही उसे सजा दी है पूरी घटना 30 जून की बताई जा रही है दरसल पती एक घत्या कांड में जेल चला गया था SGOP राकेश मोहिन शुकला ने मीडिया को बताई की 30 जून को केली में पारिवारिक विवाद हुआ था मौके पर ASI सूरेन सीह पवार पहुचे थे लेकिन महिला पती के साथ जाने को राजी हो गई थी बाद में सम्जूता हो गया था काका अनार सीह और महिला के चोट के निशान पर मैडिकल करा कर पुलिस ने समझाइज देकर अदम चेक काड़ दिया था सेगाओं से संजे जैस्वाल की रिपोर्ट पारवारीक विवाद हो रहा है जिस पर हंडिडड डायल ततकाल जो शेगाओं में थी वो रवाना हुई और साथ ही उन थाने से सब इंस्पेक्टर सुरेंद्र अपने आरक्षक और महिला आरक्षक को लेकर गाओं में रवाना हुए। गाओं में जब वहाँ पहुचे तो उन्होंने देखा कि वहाँ काफी सारे लोग बैठे थे। और एक वहाँ विवाद था जिसमें बताया कि वो पारवारीक विवाद है। यह एक महिला है वो जो अपने पती के घर नहीं जा रही है। महिला को कुछ चोटे थी जो उसका काका है अनार सिंग उसको भी कुछ चोटे थी उन सब को थाने ले जाया गया। वहाँ उनका मेडिकल परिक्षन कराया गया। वहां फिर जो मोहले वाले हैं उन लोगों ने और गाओं वालों ने उनका आपस में समझोता करा दिया और करीब दुपैर में धाई तीन बजे वो महिला अपने सुस्राल जो नांगलवाडी कोद्रड़ा गाओं हैं वहां के लिए रवाना हो गई इस संबन्द में जो मेडिकल कराया गया था उस अनार सिंग की रिपोर्ट पे पुलिस द्वारा अदम चेक लिखी गई और महिला का भी मेडिकल परिक्षन कराया गया परसों एक कल एक वीडियो वाइरल हुआ जिसमें ये दिखाया गया कि वो महिला को उसके कंदे के ऊपर पती बिठाल के उसको गुमाया जा रहा है पुलिस दिक्षक शिरी धर्हमिज सिंग आदो साथ द्वारा एकदम ततकाल संग्यान लिया गया मैं भी घटना इस्तल पर गया उस महिला जो की पुने वापिस केली गाउं में आ गई थी उससे बातचीत की और बातचीत में ये हम लोगों ने एक प्रकण पंजी बद्दी किया है 147, 148, 150, 354, 355, 509 और 506 उसमें उसको गृफतार किया गया उस जो पांच नामजद उन्होंने बताए थे जो वीडियो वाइरल हुए हैं वो वीडियो सारे हमारे संग्यान में हैं उन वीडियो में देखकर हम आरोपियों की और शिनाक्त कर रहे हैं इसमें 20 से 25 आदमियों कृफप जो इस जगहन कारको करते हुए उनको सभी को कर्फ़तार किया हैं अभी जो नामजद पांच थे वो गरफतार कर लिए गए हैं दो लोग और रात को गरफतार किया गए हैं और हमारी टीम ने लगी हैं इसमें से स्च अरूपियों को भी सीगर है अहीं तक साथ सबस्क्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें